तो गाइस आज मैं ना केवल आपको free hand draw करना बताऊंगा, बल्कि ये सब भी बताऊंगा कि आप कौन-कौन सी गलती करते हैं। तो गाइस ये फ़ोटोग्राफ है जो मैं ड्रॉ करूंगा, गर्ल्स की फ़ोटोग्राफ है। तो गाइस मेरी गैलरी में ज़्यादा जूम नहीं होता है, बस इतना ही जूम होता है। तो मैं जूम करने के लिए एक स्पेशल चीज़ करता हूँ, क्या करता हूँ वो आपको बताऊँगा। मैं इसको व्हाट्सअप में शेयर कर देता हूँ, और व्हाट्सअप में जो मेरा कोई मतलब मैं नेट तो खोले नहीं हूँ तो किसी को सेंड तो होगी नहीं, मैं अपने ही नंबर में शेयर कर दूँगा। और क्या है ना कि व्हाट्सअप में गैलरी के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा जूम हो जाती है, तो अब मैं यहाँ पर जूम करूँगा। तो गाइस ऐसा आप भी कर सकते हैं बिना किसी ऐप। अब देखिए यहाँ पर ज़्यादा जूम हो गया है और फ़ोटो जो है जूम होने पर फट भी नहीं रही है, तो हम ऐसे जूम कर सकते हैं। अब गाइस मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से आप ड्रॉ कर सकते हैं। और गाइस ड्रॉ करने से पहले कोई भी आप मतलब face sketch realistic draw करें आउटलाइन, तो उसको ड्रॉ करने से पहले एक छोटा सा काम ज़रूर करना चाहिए, वो मैं अभी आपको बताता हूँ कि क्या करना चाहिए। तो गाइस मैं ये फोर एच नहीं सॉरी सिक्स एच पेंसिल पूरी ड्राइंग में यूज करूँगा, क्योंकि ये लाइट है तो लाइट चलती है, तो हमें आउटलाइन को तो लाइट पेंसिल से ही ड्रॉ करना चाहिए। तो गाइस ड्रॉ करने से पहले मैं देख रहा हूँ कि मेरा हाथ यहाँ पर थोड़ा सा सही से काम नहीं कर रहा है, हो सकता है आपके साथ भी ऐसा हो, मतलब थोड़ा सा काँप सा रहा है हाथ। तो आप इसमें क्या करें, मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताता हूँ, उसके ज़रिए आपका हाथ एकदम free hand एकदम एक्यूरेट चलेगा यदि आपकी प्रैक्टिस है तो। तो गाइस मैं क्या करता हूँ अभी आप लोग देखिए। तो गाइस ये मैं एक रफ पेपर लेता हूँ, आप देख रहे हैं ये मेरे पास एक रफ पेपर है। तो गाइस इस रफ पेपर पर मैं सर्कल्स और ट्रायंगल एक्सेट्रा ड्रॉ करूँगा। जैसे ये मैं ट्रायंगल ड्रॉ कर रहा हूँ, बस इसी पर पेंसिल चलाता जाऊँगा, लाइंस वगैरह। तो इससे क्या होता है, हाथों का जो आ, क्या कुछ भी बोलते हैं उसको पता नहीं क्या बोलते हैं, वो सही हो जाता है। जैसे कि मतलब हाथ हमारे एक्यूरेट चलने लगते हैं। गाइस देखिए मैं इस पर ऐसे ही प्रैक्टिस करता रहूँगा ताकि एकदम एक्यूरेट चले। तो आप गाइस ऐसा कर सकते हैं, ड्राइंग बनाने से पहले, कोई भी ड्राइंग बनाने से पहले ये ट्राई कर सकते हैं, फिर आपके हाथ एकदम एक्यूरेट चलेंगे। तो फ्रेंड सबसे पहले आप measurement कर लीजिए कि कितने में नाक आएगी, कितने में चेहरा, मतलब कितना छोटा या बड़ा बनाना चाहिए, फिर उसी हिसाब से फ़ोटोग्राफ को जूम कर लीजिए। जितना sketch draw करना हो उतना ही फ़ोटो को जूम कीजिए। फिर गाइस मैं तो देखिए आंखों से ही शुरू करता हूँ हमेशा से, तो मेरे हिसाब से आप लोगों को भी आंखों से ही शुरू करना चाहिए। अब आंखों से शुरू करते करते हम आई ड्रॉ करेंगे। गाइस कुछ लोग क्या करते हैं कि पहले से स्केल से लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं, फिर उसी के अकॉर्डिंग बनाते हैं, बट मुझे वो मेथड उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा free hand के लिए, फिर वो free hand ही नहीं कहलाएगा। तो गाइस आप देख रहे हैं इसके साथ फोटोग्राफ को अच्छे से ऑब्जर्व कीजिए और धीरे धीरे लाइट वे मतलब एकदम यूनिफॉर्म मोशन में पेंसिल को चलाते चलाते आई ड्रॉ कीजिए। फोटोग्राफ को देखते जाइए किस तरह की, की आई है। और यदि गाइस आप लोगों की प्रैक्टिस है तो आई आई को बहुत ही अच्छे से एक्यूरेट ड्रॉ कर सकते हैं। गाइस कोशिश कीजिए कि आप आई की, नोज़ की और लिप्स इन सब की थोड़ा अलग से प्रैक्टिस कीजिए डिफरेंट डिफरेंस एंगल से, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा बनाने में और free hand आप draw कर सकते हैं। गाइस मैं वीडियो के लास्ट में वो स्केच दिखाऊंगा जो मैंने वीडियो जो मैंने free hand draw की है, तो प्लीज़ वीडियो पूरा ज़रूर देखें। फ्रेंड मैं इसको उतना ज़्यादा क्लियर नहीं बना रहा हूँ, मतलब ज़्यादा टाइम दे के भी नहीं बना रहा हूँ, बस कोशिश कर रहा हूँ कि आपको क्लियर तरीके से समझ में आए, अच्छे से एक्सप्लेन हो सके कि free hand outline draw करते हैं, किस measurement का measurement कैसे करते हैं, बस यही सब मुझे इस वीडियो में आपको बताना है। गाइस मैं थोड़ा बहुत स्पीड को फास्ट किए देता हूँ, नहीं तो वीडियो हो सकता है तो लंबा भी बन सकता है, इसलिए मैं थोड़ा सा वीडियो फास्ट किए देता हूँ। और बाकी आप फोटोग्राफ को ऑब्जर्व कीजिए, उसी के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस भी कीजिए आई की अलग से, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, फिर बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं पड़ेगी कहीं पर भी draw करने में। गाइस आपको एक, एक मतलब measurement का एक छोटी सी ट्रिक बताता हूँ, जिससे कि आप आई को draw करने में आपको थोड़ा हेल्प मिलेगी। तो गाइस ये स्केल है, तो गाइस मैं इस स्केल से मतलब थोड़ा सा आपको एक चीज़ बताता हूँ कि जो दो आई होती हैं, दोनों आई के बीच एक आई का गैप होता है। तो गाइस उसको हम नाप करके उतनी जगह छोड़ देंगे और फिर दूसरी आई draw करेंगे। तो जैसे कि मैंने ये अपनी आई का मेज़र कर लिया, अब मैं ठीक उतना ही स्पेस छोड़ रहा हूँ जितना कि एक आई की लंबाई होती है। तो गाइस दूसरी आई पर मैं वहीं से शुरू करूँगा और दूसरी आई को भी हम उतना ही draw करेंगे जितना हमने पहली आई draw की है। तो गाइस इस measurement का उपयोग करके हम आई को बहुत अच्छे से एक्यूरेट draw कर सकते हैं। तो फ्रेंड बस फोटोग्राफ के अकॉर्डिंग आप draw करते जाइए, आपको measurement का यदि नॉलेज है तो आप अच्छे से draw कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको थोड़ा बहुत और बता दूं, जैसे कि आपको पता होगा कि जो आई होती है तो ऊपर की लाइन नीचे की लाइन के अकॉर्डिंग थोड़ा सा मोटी होती है और नीचे की लाइन थोड़ा पतली होती है। तो बस यही सब चीज़ें हमको measurement मतलब यही measurement हमको free hand draw करने में हेल्पफुल होता है, तभी हम free hand draw कर पाते हैं। यदि ये सब चीज़ हमको नहीं पता तो हमको free hand draw करने में प्रॉब्लम होती है। इसीलिए कहते हैं कि free hand draw करते समय प्रैक्टिस हमको अच्छे से होनी चाहिए। हर एक चीज़ की प्रैक्टिस ना हो तो हम मतलब उतने अच्छे से एक्यूरेट draw नहीं होता है। बस गाइस कुछ ऐस इसी तरीके से आप draw करते जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और खूब टाइम दीजिए जितना आप टाइम देना चाहें।
तो चलिए फ्रेंड, ये हम नोज़ ड्रॉ करते हैं, इसका भी मेज़र कर लेते हैं ना। ये नोज़ की लाइंस और आई की पहली लाइंस मतलब एक ही लाइन में होती हैं, तो हम इसी तरीके से मेज़र करके नोज़ ड्रॉ कर लेते हैं। गाइस मुझे तो नोज़ ड्रॉ करने में बहुत मज़ा आता है, ये मेरा सबसे पसंदीदा स्टेप है जब मैं इसको ड्रॉ करता हूँ। मुझे बहुत ईजी लगती है नोज़ ड्रॉ करना, और मुझे सबसे हार्ड लगता है ओंठ ड्रॉ करना। ये गाइस रियल टाइम है, तो आप देखिए मैं किस तरीके से ड्रॉ करता हूँ। गाइस इस तरीके से हम इस तरफ भी मेज़र करेंगे, नोज़ का ये वाला हिस्सा और आई का वो वाला हिस्सा दोनों एक ही लाइन में होंगे। ये देखिए, ये मैंने लाइन खींच ली। अब मैं मुझे पता होगा कि नोज़ इस तर इधर तक ही आएगी। तो गाइस इस तरीके से मेज़र करके हम नोज़ भी ड्रॉ कर लेंगे। बहुत ही ईजी है गाइस, मतलब आप लोगों को कुछ पता ही नहीं चलेगा और ड्रॉ हो जाएगी। बस फुल कॉन्फिडेंट ही रहिए। आप ये समझिए आप बस वर्ल्ड के सबसे अच्छे आर्टिस्ट हैं और मतलब बस तभी आप ड्रॉ कर पाएंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी पड़ सकती है। मतलब फुल कॉन्फिडेंटली ड्रॉ कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं पड़ेगी। तो यार अब मैं स्केल की हेल्प से जितनी नोज़ की हाइट है उसी की उसी के तीन पार्ट और करूँगा, एक नीचे के लिए और एक ऊपर के लिए। ये इक्वल होते हैं नोज़ की हाइट के, तो ये measurement का उपयोग करके हम हमें हेल्पफुल होगा free hand draw करने में। मतलब हमको एक आइडिया मिल जाता है कि कौन सा पार्ट कहाँ तक आएगा। तो मैंने ये पार्ट बाई पार्ट इनको डिवाइड कर लिया है। अब मैं ड्रॉ कर रहा हूँ कि कैसे ड्रॉ करते हैं, मतलब आप ऑब्जर्व कीजिए, देखिए। और सबसे बड़ी बात तो वही है कि बस आपकी जितनी प्रैक्टिस होगी आप उसी के हिसाब से ड्रॉ कर सकते हैं। तो गाइस हम ड्रॉ करने में फ़ोन की भी हेल्प ले सकते हैं, किस तरीके से कौन सा हिस्सा कहाँ पर है, तो हम फ़ोन से उसको मेज़र करके ड्रॉ कर सकते हैं। और पेंसिल को भी शार्प करते जाइए, मतलब तो अब देखिए मैंने यहाँ पर इरेज किया है क्योंकि मुझसे मिस्टेक हुई है। तो आप लोग ये ना सोचिए कि गलती हो रही है, गलती होगी तभी तो आगे अच्छा ड्रॉ होगा। ये फ़ोन से हम ऐसा ऐसा ही measurement करके ड्रॉ कर सकते हैं। बस गाइस इसी तरीके से कुछ ड्रॉ करते जाइए। आपको यदि लिप्स की प्रैक्टिस है तो और भी अच्छे से ड्रॉ होगा। अब गाइस यहाँ पर मैं एक आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताऊंगा जो लगभग सभी लोग गलती करते हैं। मैंने भी ये गलती की थी बहुत पहले जब मैं ड्रॉ करता था तो ये गलती की थी, वो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। देखिए मुझसे फिर और गलत हो गया। मैंने कहा था मुझे लिप्स बहुत ही कम बनते हैं, मुझे लिप्स बनाना थोड़ा सा प्रॉब्लम लगता है, मैं और भी प्रैक्टिस करूँगा। देखिए कितनी बार मुझे रेस करना पड़ रहा है तभी मुझसे लिप्स बन रहे हैं। तो आप ऐसा ना सोचिए कि आपसे गलत हो रहे हैं, होने दीजिए गलत। अब गाइस देखना, मैं जब इसके दांत को ड्रॉ करूँगा तब ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए अभी भी अच्छा नहीं लग रहा, तो ये मत सोचिए कि मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं लग रही। देखिए गाइस अब देखिए, अब मैं इसके जब टीथ ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये ड्राइंग अच्छी नहीं लग रही। तो आप ऐसा ना सोचिए कि ड्राइंग अच्छी नहीं लग रही तो ड्राइंग अच्छी ही नहीं बनी, ये गलत बात है। हमसे ड्राइंग और भी अच्छी बनेगी, है ना। देखिए अब थोड़ा सा अच्छी लगने लगी, मतलब जैसे ही हम आगे बनाते जाएंगे उसी हिसाब से ड्राइंग अच्छी बनती जाएगी। फिर ऐसा ना सोचिए बार बार उसको मिटाएं कि अच्छी नहीं बनी। आप तो ये देखिए फ़ोटोग्राफ में कैसी है, फ़ोटोग्राफ के अकॉर्डिंग बनी या नहीं बनी, बस बाकी आपको किसी से कोई मतलब नहीं है। फ्रेंड अब आप देख रहे हैं मैंने थोड़ा सा वीडियो फास्ट कर दिया है, तो चिल मारो यार, हेयर वगैरह ड्रॉ हो रहे हैं, थोड़ा बहुत गलत भी होता है तो चलने दो, इसलिए इनमें ज़्यादा टेंशन मत लिया करो। और गाइस मैं आपको बता दूं एक बात, मैं ये ड्रॉ करते करते तीन बार मतलब रेस्ट भी ले लिया पंद्रह पंद्रह मिनट का। तो आप भी ऐसा कीजिए, थोड़ा सा घूम के आइए, फिर ड्रॉ कीजिए थोड़ा। फ्रेंड ये स्केच तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब गाइस मैं जो आपको स्केच दिखाऊंगा वो मैंने free hand ही ड्रॉ किए हैं। तो गाइस ये स्केच आप देख रहे हैं, ये भी मैंने free hand draw किए, ये सभी स्केच मैंने free hand draw किए हैं और इन सब की टाइम लैप्स वीडियो आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो थैंक यू सो मच।